नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, सेल यानी कि steel authority of India limited में आ गई हैं वैकेंसियाँ। मैंने कल भी वीडियो बना करके बताया था और rourkela की वैकेंसी बताई थी आपको कि rourkela की कितनी प्रकार की वैकेंसी आई हुई है एग्जीक्यूटिव के पदों पे, नॉन एग्जीक्यूटिव के पदों पे। अब मैं आज आपको bokaro steel plant की वैकेंसी बताने जा रहा हूँ, जहाँ पर 146 टोटल पोस्ट आई हुई है, जिसमें सभी लोग आवेदन कर सकते हैं। आपको आवेदन कैसे करना है ये मैं जानकारी इस वीडियो में दूंगा, चाहे वो bokaro steel plant की वैकेंसी हो, चाहे वो rourkela की वैकेंसी हो। आपको किस तरीके से फॉर्म फिलअप करना है शुरू से लेकर के लास्ट तक फॉर्म को भर करके मैं आपको दिखाऊंगा। सबसे पहले मैं थोड़ा सा बता देता हूँ bokaro steel plant की वैकेंसी के बारे में। 146 वैकेंसी यहाँ पर आई हुई है। Eligibility criteria attendant cum technician trainee की यहाँ पर है। तो पोस्ट का नाम है अटेंडेंट कम टेक्नीशियन ट्रेनी, 28 साल अपर एज लिमिट है। तो यहाँ पर जिन भी लोगों ने आईटीआई किया हुआ है वो इसमें आवेदन कर पाएंगे। एसेंशियल क्वालिफिकेशन मैट्रिकुलेशन है, प्लस आपके पास एनएसी यानी कि नेशनल अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेट है, तो आप आवेदन यहाँ पर कर पाएंगे। अब देखिए यहाँ पर किस तरीके से आपको आवेदन करना है वो मैं बता देता हूँ। सबसे पहले आपको सेल की वेबसाइट पर आना है, वन टाइम रजिस्ट्रेशन करना है। ये वन टाइम रजिस्ट्रेशन बहुत लोग को नहीं मिल रहा है कि वन टाइम रजिस्ट्रेशन कैसे करेंगे। इसको सबसे पहले आपको क्या करना है, गूगल पर जाना है और यहाँ पर लिखना है सेल करियर OTR। इस तरीके से आपको लिखना है, सेल करियर OTR लिखेंगे तो वन टाइम रजिस्ट्रेशन का टैब खुल जाएगा। जैसे फर्स्ट टैब पे क्लिक करेंगे आप पीसी पर आ जाएंगे, यहीं से आपको फॉर्म फिलअप स्टार्ट कर देना है। अब यहाँ पर आपको एक अपना लॉगिन आईडी चूज़ कर लेना है। अब लॉगिन आईडी देखिए मिनिमम 5 लेंथ कैरेक्टर का होना चाहिए और मैक्सिमम 15 और अल्फ़ा न्यूमेरिक होना चाहिए। तो इस तरीके से आप अपना जो भी आप अपना आईडी चुनना चाहते हैं वो आप इस तरीके से, जैसे मैं यहाँ पर इस तरीके से सेलेक्ट कर लेता हूँ। और इसको देखिए ये ग्रीन हो गया, इसका मतलब ये अवेलेबल है। तो इसको यहाँ से सेलेक्ट करने के बाद में अब इसका आंसर दे देना है। इस आंसर को इस तरीके से दे दिया और चेक अवेलेबिलिटी कर लेना है। चेक अवेलेबिलिटी हो गया। अब अपना एक पासवर्ड आपको क्रिएट कर लेना है, जो भी पासवर्ड आप बनाना चाहते हैं। ध्यान दीजिएगा पासवर्ड भी आपको अल्फ़ा न्यूमेरिक ही चाहिए होगा। इस तरीके से पासवर्ड आप देखिए, मैं यहाँ पर पासवर्ड, पासवर्ड बना लिया। अब यहाँ पर मिनिमम 8 और मैक्सिमम 15 कैरेक्टर का होना चाहिए। ग्रीन हो गया है, यानी कि आपका जो पासवर्ड है वो स्ट्रॉन्ग है। अब उसके बाद में ईमेल आईडी आपको भरना है। ईमेल आईडी आपका जो भी है यहाँ पर भर दीजिए। मैं अपने चैनल का ईमेल आईडी यहाँ पर भर देता हूँ। इस तरीके से, इस तरीके से ईमेल आईडी चैनल का भर दिया है। उसके बाद में यहाँ पर मैं इसको कंट्रोल ए करता हूँ, कंट्रोल सी कर कोशिश करता हूँ, नहीं, लेकिन ये नहीं हो रहा, तो यहाँ पर फिर से आपको भरना पड़ेगा the rate Gmail dot com. इस तरीके से मैंने यहाँ पर भर दिया। देखिए थोड़ा मैच नहीं हुआ है, यानी कि सही से मैं इसको चेक कर लूँ। अभी यहाँ पर देखिए ये मैच हो गया है। ओके के टैब पे मैं क्लिक कर दूँगा, यहाँ पर देखिए ये मैच यहाँ पर हो चुका है।
अब उसके बाद में देखिए नेम भरना है, नेम आपको इस तरीके से फुल अपना नाम भर लेना है, इस तरीके से आपको भर लेना है। मोबाइल नंबर आपको भर लेना है, जो भी आपका मोबाइल नंबर है। उसके बाद फादर्स नेम आपको जो भी आपका है फिलअप कर लेना है। मदर्स नेम डाल देना है, जो मदर नेम है आपका। आप यहाँ पर देखिए इस तरीके से पूरा नाम यहाँ पर भर सकते हैं। नाम भर जा रहा है, मैं यहाँ पर नाम डाल के नहीं दिखा रहा हूँ, आप यहाँ पर नाम भर सकते हैं। उसके बाद में डेट ऑफ बर्थ आपकी क्या है, यहाँ से ईयर सेलेक्ट करेंगे, यहाँ से मंथ सेलेक्ट कर लेना है, यहाँ से आपको ईयर सेलेक्ट कर लेना है। डेट मंथ ईयर ये सारी चीज़ यहाँ से सेलेक्ट कर लेनी है। जेंडर मेल या फीमेल क्या है, यहाँ से आप इस तरीके से देखिए यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। यस के टैब पे क्लिक करेंगे। मैरिटल स्टेटस मैरिड अनमैरिड है, यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है। रिलीजन हिंदू मुस्लिम क्या है आपको आपको सेलेक्ट कर लेना है। जो भी आपका category S C S T O B C unreserved जो भी आती है यहाँ सेलेक्ट कर लेना है। और नेशनलिटी सिटीजन ऑफ इंडिया होना चाहिए। ये सारी इन्फॉर्मेशन भरने के बाद में सेव एंड प्रोसीड के टैब पे क्लिक कर देंगे। देखिए यहाँ पे प्रोसीड कर दिया है। प्रोसीड करने से पहले आपको अपना मोबाइल नंबर वेरीफाई कराना पड़ेगा, उसमें ओटीपी आएगा और ओटीपी को आपको वेरीफाई कराना पड़ेगा। अब यहाँ पे आपको अपना योर एड्रेस डालना है, जो भी आपका एड्रेस है यहाँ पर आप अपना एड्रेस लिख दीजिए। मैं यहाँ पर जो भी एड्रेस इस तरीके से लिख रहा हूँ, आप अपना जो भी एड्रेस है यहाँ पर लिख सकते हैं। इसी तरीके से एड्रेस लाइन टू में डालना है, एड्रेस लाइन थ्री में डालना है, कहाँ से आप बिलोंग करते हैं ये आपको यहाँ से डालना है। तो यहाँ से आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करना है, स्टेट सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद में डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है, इस तरीके से डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद में पिन कोड क्या है, इस तरीके से आप पिन कोड सेलेक्ट कर लेते हैं। ये सारी चीज़ें आप यहाँ पर सेलेक्ट करने के बाद, यहाँ पर सेलेक्ट करने के बाद में अगर ये दोनों एड्रेस सेम है तो यहाँ पर टैब पे क्लिक कर दीजिए, सेम एड्रेस आपका भर जाएगा। सेव एंड प्रोसीड के टैब पे क्लिक कर देना है। अब फोटो और साइन आपको अपलोड करना है। देखिए यहाँ से चूज़ फोटो के टैब पे क्लिक करेंगे। देखिए यहाँ पर मैंने फ़ोटो और सिग्नेचर दोनों यहाँ पर अपलोड कर लिया है। अपलोड करने के बाद सेव एंड प्रोसीड के टैब पे क्लिक कर देंगे। फॉर्म देखिए पूरी तरीके से हमारा भर चुका है। जितने भी लोग को फॉर्म को फिलअप करने में दिक्कत आ रही थी, देखिए फॉर्म पूरा यहाँ पर पूरा अपना अच्छे से भर गया है। अब इसको आप अच्छे से चेक कर लीजिए। एक्सेप्ट द अबव डिक्लेरेशन के टैब पे क्लिक कर दीजिए। अगर कोई गड़बड़ है तो आप यहाँ से डाटा अपना एडिट कर सकते हैं, नहीं तो आप सेव एंड प्रोसीड के टैब पे क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पर बोल रहा है प्लीज़ चेक कर लीजिए केयरफुली, आप सबमिट करने जा रहे हैं एप्लीकेशन। तो यहाँ पर मैं यस के टैब पे क्लिक कर देता हूँ। पूरा फॉर्म यहाँ पर फिर फिल होकर के आ गया है। क्यू आर कोड भी आपका यहाँ पर आ चुका है। अब यहाँ से इसका प्रिंट ले सकते हैं आप। यहाँ से मैं प्रिंट ले लेता हूँ। देखिए यहाँ से प्रिंट इसको मैं ले लूँगा। यहाँ से प्रिंट लेने के बाद में login to continue dashboard के टैब पे क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पर फिर से आपको अपना लॉगिन आईडी और पासवर्ड डालना पड़ेगा, जो आपने लॉगिन आईडी और पासवर्ड डाला था। देखिए दोनों ही चीज़ें एंटर करने के बाद में आप यहाँ पर इस टैब पर पहुँच जाएंगे, करंट ओपनिंग और प्रोफाइल। आप करंट ओपनिंग किसके टैब पे क्लिक करेंगे, यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं attendant cum technician Bokaro steel plant. Proceed के टैब पे क्लिक कर देंगे। आप यहाँ पर recruitment detail, applicant detail, communication detail, personal detail, other detail, preview and confirm, इस तरीके से आपको पूरा फॉर्म भर लेना है। आपका रिक्रूटमेंट डिटेल आपने भर दिया है, एप्लीकेंट डिटेल, ये सारी चीज़ें आपको भरनी है। तो जैसे एप्लीकेंट डिटेल पे आप क्लिक करेंगे, आप यहाँ से कंटिन्यू के टैब पे आगे क्लिक कर जाएंगे। नेम क्या है, रीड नोटिफिकेशन यहाँ से कर सकते हैं। उसको नोटिफिकेशन नहीं रीड करना चाहते तो सिंपली सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर देंगे, और करना चाहते हैं तो क्लिक करेंगे, आपका यहाँ पर दूसरे टैब में नोटिफिकेशन खुल जाएगा। मैंने पहले भी आपको नोटिफिकेशन दिखा दिया। सेव एंड कंटिन्यू पर टिक क्लिक करेंगे, आपकी जानकारी पूरी आ जाएगी। फिर यहाँ पर क्लिक करेंगे, फिर सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है आपको। फिर आप तीसरे टैब पर पहुँच जाएंगे, कम्युनिकेशन डिटेल आपकी सही है, सेव एंड कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे, फिर आप यहाँ पर आगे बढ़ जाएंगे। अब यहाँ से किस कहाँ पर आपको करना है, अटेंडेंट कम टेक्नीशियन, यहाँ पर आइडेंटिफिकेशन मार्क आप दे दीजिए, जैसे मोल ऑन चीक इस तरीके से आप लिख दीजिए। प्रीवियसली सेल में काम किए हैं या नहीं, अगर किए हैं तो उसका नंबर, नहीं किए हैं तो सिंपली आप इसको खाली छोड़ सकते हैं। उसके बाद में किस ग्रेड पे किए हैं, किस प्लांट में किए हैं, डेट ऑफ ज्वाइनिंग क्या थी, ये सारी चीज़ें आप भर देना है। कि एम्प्लॉयड है पीएसयू में है या नहीं, आप यहाँ पर इसको भर दीजिए। बोकारो के लोकल हैं या नहीं, ये आपको भर देना है। Name of the village, panchayat number, family का फैमिली नंबर यानी कि रूम नंबर, डोमिसाइल जम्मू कश्मीर के तो नहीं है। एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज में आपका यहाँ पर नंबर है तो उसका एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज का नंबर देना है आपको, और किस एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज में आपने रजिस्टर किया हुआ है उसका नाम देना है आपको। मिनिमम एसेंशियल क्वालिफिकेशन आपके पास है या नहीं, इस पर टिक करना ही करना पड़ेगा। educational क्वालिफिकेशन यानी कि किस बोर्ड से किया है, तो अगर आपने ऐसे यूपी बोर्ड से किया है तो यहाँ पर इस तरीके से यूपी बोर्ड लिख देंगे। कब आपने पास किया है तो इस तरीके से आप यहाँ पर ये लिख देंगे। अप्रेंटिसशिप कहाँ से किया है, यस के टैब पे क्लिक करेंगे। ट्रेनी नंबर क्या था आपको वो यहाँ पर डाल देना है इस तरीके से। और उसके बाद में किस लोकेशन से किया है तो यहाँ पर इस तरीके से आप जो भी आपका लोकेशन है वो आप यहाँ पर डाल देंगे। किस ट्रेड से किया है तो यहाँ पर इस तरीके से आप यहाँ से मैं ये डाटा डा, आपको दिखाने के लिए डाल रहा हूँ, आप जो अपने डाटा है वो सही से अच्छे से डालिए, मैं तो सिर्फ आपको दिखा रहा हूँ। सर्टिफिकेट यहाँ से अपलोड कर देंगे, सर्टिफाई कर देंगे, सेव एंड कंटिन्यू के टैब पे क्लिक कर जाएंगे। देखिए यहाँ पर सारी डिटेल नहीं भरी हुई है इसलिए आगे नहीं जाने दे रहा है। अब अगर कोई डिसेबिलिटी है तो वो आप यहाँ पर सेलेक्ट करिए, नहीं है तो सिर्फ सिंपली इस पर क्लिक करके आप सेव एंड कंटिन्यू के टैब पर क्लिक कर जाएंगे। पूरा फॉर्म आपका यहाँ पर फिलअप हो गया है। अब यहाँ पर देखिए I agree to submit my online application या फिर एडिट, तो दोनों ही ऑप्शन आपके पास विजिबल हैं। जैसे इस पर क्लिक करेंगे आप यहाँ पर फाइनली एग्री के टैब पे क्लिक करेंगे और I agree to finally submit के टैब पे क्लिक कर देना है। उसके बाद में आपको कुछ नहीं है, फॉर्म का प्रिंट आपने निकाल करके रख लिया है। अब आपके ईमेल पे, मोबाइल पे आपका यहाँ पर ये आ जाएगा, आपका मैसेज आ जाएगा और आप वहाँ से अपना यहाँ पर एग्जामिनेशन दे सकते हैं और वहाँ से सिलेक्शन भी हो सकता है। तो फिलहाल में आपको फॉर्म फिलअप का वीडियो कैसा लगा है वीडियो पे comment करके हमें ज़रूर बताइए। अगर कुछ कन्फ्यूज़न हो रही है तो हमें comment करके पूछिए, हम ज़रूर से ज़रूर आपकी हेल्प करने की कोशिश करेंगे।